आपने कहा जा सकता है कि आपने 15 साल लालू यादव का भी देखा, 15 साल नितीश कुमार का भी देखा, आपको बहतर कौन लगा? कि उसमें तो नितिश कुमार का ही सासन बहतर लगा तो कि इसके राज में जो है उल्यडी फ़र सा क्राइम रुका क्राइम कंट्रोल हुआ बिजली सरक पानी का इस्थिती सुधरा और लालू जी की रिजन में यह सब नहीं था जिता अभी स्रक्षित महसूस कर रहा है उतना उ जाता है जो सामने जलकता है इसलिए बुख्यमंत्री का चेहरा बदलना चाहिए लालू जी का 15 साल बहुत अच्छा रहा समाजी के लड़ाई लड़ते जी जो 15 साल है 15 साल बनाम 15 साल इस सरकार में साथ मिश्चर से लेकर रखेवल लूट पाठ हुआ है अभी ना तो तिज जी को छोड़ करके बिहार में कि अभी कोई भी विकल्प नहीं है और यह मोदी जी के साथ यानी बीजेपी के साथ उसका गटबंधन है बहुत यह बढ़ियां है और बहुत यह अच्छे ढंक से चल रहा है तो हमको लगता है कि अभी बिहार में इनके अलावा दुसरा कोई भी विकल्प नहीं है देखे राजनीती हमारा कोई इंट्रेस्ट का विशय नहीं रहा है कभी भी तो हम तो पहले अभी भी सोचाए कि नोटा को ही भोट करेंगे और बहुत कम ही बार हम भोट दिया है या कोई हमारे जान पचान के परचित खड़े हुए हैं तो हम उनको भ राए जानेंगे कि वह अगामी विधान सभार चुनाओं में किस पार्टी को समर्थन कर रहे हैं और समर्थन करने के पीछे उनकी क्या वज़य है और पिछले जो पंदरा साल वर्सेस पंदरा साल जो जंगल राज बनाम सुशासन का चल रहा है इस पर उनकी क्या रहा है अवधेश कुमार सर बिहार में चुना होने हैं और नामांकन की प्रकिरिया एक तारिक से शुरू होने जा रही है आप अपने हिसाब से क्योंकि आपकी मुझे लगता है उम्रे 30 साल से जरूर जादा होगी 36 साल है तो आपने कहा जा सकता है कि आपने 15 साल लालू यादव का का भी देखा 15 साल निटीश कुमार का भी देखा आपको बहतर कौन लगा उसमें तो निटीश कुमार का ही सासन बहतर लगा क्योंकि इसके राज में जो है ओल्यडी थोड़ा सा क्राइम रुका क्राइम कंट्रोल हुआ बिजली सरक पानी का इस्तिती सुधरा और लालू जी और बाकी जो राज्धानी है जो बाहर निकलते हैं तो उससे जब इसको कोरिलेट करते हैं तो आपको बहुत एक बड़ा गैप आपको खाई नहीं दिखती है नेकिए जब हम लोग बाहर जाते हैं तो बहुत सारे सरम से सर जुका लेना पड़ता है क्योंकि हम कितने भी नीछे वाला काम करता है डिया से संबोधित करता है हर अपने अपना स्ट्टूडेंट को अपने अपने करे me government के जॉब में सब को होल्ड कर दिया गया जो कि यह सिर्फ जार्खंड का ही आदि भर सकता है लेकिन यह चीछ बिहार में लागू अभी तक नहीं किया गया इस मुद्दा पे सरकार बहुत विफल है अच्छा आपको अगर इस बार सरकार चुनना हो तो किस मुद्दे पर चुनेंगे और किसको गठवंदर नहीं है यह भी मुखमंत्री का चेहरा चेंज करें एक भी नितीश कुमार के नाम पर बहुत जिंदगी बन नहीं मांगते रहें क्योंकि 15 साल नितीश कुमार भी राज किये 15 साल जगनात्मिस्रा भी राज किये लेकिन उससे यह नहीं फरक वरता है जो कि हर बा जलकता है जलकता है इसलिए मुखमंत्री का चेहरा बदलना चाहिए बोटिंग इस बार अब देखिए क्योंकि विपक्ष में भी चेहरा थोड़ा से ढंका आ जाए विपक्ष को भी चेहरा बदलना चाहिए अभी मेरे सामने एक लालु यादव की पाटी कहीं लगता है कि स लालु जी का 15 साल बहुत अच्छा रहा समाजी के लड़ाई लड़ते यह जो 15 साल है 15 साल बनाम 15 साल इस सरकार में साथ निश्चे से लेकर किवल लूट पाट हुआ है बिरोजगारों को कुछ नहीं मिला वही नरेंद्र बोधी कहते कि दो कडोर बिरोजगारी देंगे और बिरोजगारी हटाएंगे और बिरोजगारी को नौकरी देंगे और 10-10 लाग खाता में देंगे 15-15 लाग या कोई इनका मतलब नहीं हुआ एक तरफ बिहार में बाहा है हुआ है दुसरे तरफ करोना है विपच के महा गडबंधन के लोग चाहते देख चुनाव नहों लेक बात कर रहे हैं जो 15 साल लालु यादो का था वह बढ़िया नहीं था उसमें लूट अपराद अपरान इस तरह की चीज़े होती थी आप उसको बढ़ियां बता रहे हैं नहीं ऐसा बात नहीं है लालु जी के समय में समाजी खन्याय मिला जो गरीब दलित पिछड़ा लोग अब बदलाब के लिए कहें सब्सक्राइब है यह था बात नहीं कर रहे हैं वह बदलाब के लिए क्लिए कि पुछ वादरिका कन्हिया कुमार का चिराग पासवान का यह दो बिहार में दिखेंगे अभी जैसे चिराग पास्वान जी हुए उनका भी चेरा ठीक है पुस्तम्प्रिया चौदरी भी अभी छेत्र में आई है उनको था सब मेहनत तो अभी करना पड़ेगा ठीक है कंडिडेट सही है कोई दिक्कत नहीं है लेकि राजनीती समझना पड़े व्रभा साल बनाम के लडाई है आरपार के लडाई है और जो तेजस्वी आदे विवाह नॉज्मान तावे के रोटी को बदलने काम है तावे का रोटी अगर नहीं बदलिएगा तो तावा का रोटी जल जाएगा ना आप खाएंगे न हम खाएंगे और विरज़गारों को तो तेज़ा उसमी ने कहा कि हम पहला प्राथ मिता रहेगा कि बिरजगारों को हम नौकरी देने का काम करें लेकर पड़िवार हो गया पड़िवार से ही आते रहेंगे इस यह भी नहीं होना जाए पड़िवार बदल यह थोड़ा सा वह बढ़िया है तो कुछ और भी लोग हम से जुड़े हैं इनसे भी हम जानेंगे कि यह चुनाओं को बिहार चुनाओं को लेकर करके क्या सोचते हैं और किस पार्टी को सपोर्ट करते हैं किस नेता को बहतर मानते हैं इन सब सारी मुद्दों पर इनसे बाचित करेंगे सर बिहार में चुना होने है जिसकी नामाइकन प्रिक्रिया एक तारिक से शुरू होने जा रही है एक दिनों के बाद अगर इस चुनाओ में देखा जाए तो 15 साल बनाम 15 साल के मुद्दे पर चुनाओ हो रहा है महागटबंदन वर्से जो में मुकाबला है वो देखने को इंडियो को मिल रहा है आपको क्या लगता है कौन सी पार्टी बहतर है किसने 15 साल में विकास किया और किसने 15 साल में बिहार का जो कहा जा कि बिहार को पीछे ले गई देखिए जहां तक विकास की बात है नितीश जी को छोड़ करके बिहार में कि अभी कोई भी विकल्प नहीं है और ये मोदी जी के साथ यानी बीजेपी के साथ युसका कटबंधन है बहुत ये बढ़िया है और बहुत ये अच्छे ढंक से चल रहा है तो हमको लगता है कि अ अपना के ही रहने वाले हैं और इजनल हम लोग वेस्ट पाकिस्तान से बिलॉंग करते थे नाइंटे फोटी सेवन में जो देश का डिवीजन हुआ तो हमारे फादर मदर यहां आ गये तो हमारा जनम यहां नाइंटे फिफ्टी वन में हुआ तो यहीं पर स्कूलिंग किया है कि पचास से जादा के आपके उम्र हो गई होगी हमारी उनहत्तर बष्ट होने जा रही है कि आपके जो बच्चे रहे पहां रहतें हमारे बच्चे दिली इक दिल्ली ölduk आपके बच्चियों को पटना शहर में आपको रहते हुए आपको इस उम्र में छोड़ करके बाहर रहना पड़ रहा है। हम अपनी आखों से देख रहे हैं और जहां तक बच्चों की बात है वो तो जहां उनको अप्रोचिनीटी मिली। आपके लिए चुनाओं में या फिर राज के लिए या शहर के लिए एक बड़ा मुद्दा सड़क हो सकता है या सिक्षा हो सकती है। नहीं देखिए सिक्षा की तो बात है तो वो तो ड्यू प्रोसेस हो ही रहा है। सुला में रिटायर किया है हम भी फिजिक्स के प्रोफेसर थे पटना में एक वोमेंस कॉलज है योडी मोमेंस कॉलज है वहां से हम रिटायर किया है। तो हर टीचर की अपने जिम्मेवारी होती है कि वो कितना ओनेसली पढ़ता है और कितना ओनेसली पढ़ाता है। बाकी तो बाब हम इंप्राइड हो गए अब हम इसी के अलावा और भी हमारे जितने लोग हैं वो उसमें भी इतना इमानदारी से काम करें कि सब के पीछे तो कोई जान नहीं न सकता है। देखिए अभी देखिए अब नया मुद्दा जो है जो चाइना से लड़ाई होने वाली है। अब देखिए कि वो बनाएंगे वो बनाएंगे वो बनाएंगे वो चल रहा है। ठीक है हम इस बात को यहीं पर खत्म करेंगे आपके लिए क्या कौन बहतर इस बार मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होना चाहिए। नितीस जी को छोड़ के किसी का नहीं होना चाहिए। बदलाव के लिए क्या नितीस कुमार के जाखा पर को युवा चेहरा नहीं आना चाहिए। नहीं आना अभी हमको कोई नजर नहीं आ रहा है। अगर नजर आता तो उसका नाम जरूर लेते। चलिए ठीक है सर आपका नाम क्या हुआ मेरा हुआ राम परविश्चंद्रा सर आप क्या करते हैं हम तो भी जॉब में हैं बिहार सकते हैं बिहार में मालू हुआ कि चुनाओं होने हैं जिसकी नामांकन प्रकीरिया भी अब शुरू हो गई है मतलब एक दिनों के वाश्य शु विकास तो हुआ है हर शेत्र में विकास हुआ है जो पहले 15 साल पहली की बात है और 15 साल में तो बहुत प्रिवर्तन ते क्या 15 साल में विकास के पैमाना यहीं है इतना ही विकास होना चाहिए और इस आप संतूस्ट नहीं है विकास तो और होना चाहिए विकास तो हर शेत्र है किरसी के छेत्र में या जो क्या बोलते हैं कि आजकल तो आगे नेटो गर्णा का जबहना है तो यह सब जो हमारा बैसी के स्ट्रक्चर है उसको तो Cum Six होना चाहिए और सबसे बड़ी बात है कि विकास का पैमाना होता कि हमारा जो बैसी के स्ट्रक्शर है वो मेरा वो सही है कि नहीं कुछ और भी लोग है इंसे भी हम बात करेंगे सर इधर हो जाएंगे आप बताइए इस चुनाव में अगर जब आप वोट करने जाएंगे तो किस चीजों को एक पैलर रख करके और पैलरी वोट करेंगे कि जै जादाव का और अभी का 15 साल भी आप देख रहे होंगे क्या लगता है देखे राजनीती हमारा कोई इंट्रेस्ट का विशय नहीं रहा है कभी भी तो हम तो पहले अभी भी सोचा है कि नोटा को ही भोट करेंगे और बहुत कम ही बार हम भोट दिया है या कोई हमारे जान प कि रोड और सिक्षा तो सिक्षा तो एकदम चौपट है नितीज भी नकारा साबित हुए है हमारा एक मित्र है कहल गाउ में रहता है हमारे स्कूल का दोस्त है तो कहल गाउं से भागल पुराने में उसको कहता है कि गाड़ी तो बन थी तो अभी उसको भागल पुराना तो ये, that is not possible. अच्छा मलतीश कुमार जो दावा करते हैं कि वो सुदूर इलाकों से पटना पाच घंटे पहुच जाएंगे, वो दावा उनका फेल है? एक दम फेल है, सिख्छा का तो बात अगर आप देखी रहे हैं, कि जो भी हम डेपूटेशन में सर्व सिख्छा अभियान में भी थे, तो स्कूल भी ऐसे जगह पे खोलते थे, जहां लोग इंफ्लूएंशल हैं, पॉलिटिक्स से प्रभाबित लोग हैं, वो चाह के अपने ह लिखाई किए, वहां पे कोशिस किया कि एक स्कूल बन जाए, लेकिन टीचर्स जो बहाल हुआ है, आप देखे रहे हैं, 98% फेल कर गए, तो फिर सिख्छा नहीं सुधर सकता है, ये भी कहना कि बिहारी लोगों को हम ये करेंगे, प्रमोट करेंगे, तो वो भी आप देख कर रहे हैं, कहीं से कहीं, सर कह रहे हैं कि ठीक है, सम्थिंग बेटर दन नथिंग वाला हाल, येस, सम्थिंग बेटर दन नथिंग, मलब ग्रेजवली अगर वो बहुत बेकार था, तो उससे कुछ बेटर है, कोई भी चीज, हम कुछ दिन इसमें भी हमारा डेपूटेशन ह हुआ था, नगर विकास में, तो ये जो गंगा के किनारे जो एक रोड बन रही है, उसको सोला में, मेरी नराइब जिसको कहते हैं, वो सोला में बन के तयार होना था, आज बीस है, देखी रहे हैं, अभी कंप्लीट नहीं है, कब तयार होगा, गौड नोज, कोई उसको ये नहीं बताया नहीं जा सकता है, आप देखे, ISBT का संजोग से हमारा जमीन है वहाँ पे, तो हम संडे को गए कि देखे कि ISBT का उदगाटन हो गया, गए तो देखा कि उसमें बताया कि एक elevated road के से उसको जोडा जाएगा, तो elevated road अभी road से connect नहीं हुआ है, six lane बनना है, वो lane नह हो गएगा चालू होने में, बट उदगाटन हो गया, तो केबल उदगाटन और सिला न्यास यह होता रहता है, हम तो अल्मोस्ट 37 साल स्टेट गवर्मेंट की नौकरी में रहे, और इसी से जुड़े रहे, इंजिनिरिंग डिपार्टमेंट में हम रहे, आप ने सुना यहां पर कुछ लोगों से हमने बात की नहीं कह सकते हैं कि बहुत, बहुत जावा लोगों से बात की है कि उनका कहा रहे कुल मिला करके जो एक्षारांस निकलता है वो यही है कि संब्स्टिंग बेटर दन नटिंग वॉले स्थिति में नितीश कुमार है, नि हमें comment box में लिकर जरूर बताए इसके साथ ही बिहार चुनाओं से जुड़े और भी खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल 10Z Plus को सब्सक्राइब कर ले और अगर ये वीडियो आप हमारे facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को like करें और follow करें